नमस्कार मित्रों, मैं ज्योति, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Tiwari Jyoti Vastu Tips में। मित्रों, रोजाना हम गांव में अक्सर सांपों को देखते हैं। सुबह हो या शाम हो, कभी भी हम अपने आसपास सांपों को देख लेते हैं। लेकिन मित्रों, अगर आप सुबह सुबह सांप को देखते हैं तो इसका क्या अर्थ होता है, आइए इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पूरी जानकारी देते हैं। उससे पहले मित्रों, अगर आपको यह वीडियो की जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। और हाँ मित्रों, अगर आप भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण लिखना ना भूलिएगा। हमारे जीवन में कई बार ऐसी घटनाएं घटित होती हैं जो हमें सोचने पर मजबूर कर देती हैं। अचानक सांप को देखना भी हमारे लिए काफ़ी डरावना होता है। सुबह के समय सांप देखना यह भी शुभ हो सकता है और अशुभ भी हो सकता है। कई बार ऐसा भी होता है कि हम अपने सपने के अंदर सांप को देख लेते हैं। ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार सुबह सुबह सांप देखना बहुत ही शुभ माना जाता है। यदि आपको सुबह में सांप दिख जाए तो यह बहुत ही शुभ संकेत होता है। नाग देवताओं को भगवान शिव का प्रतीक माना गया है। कहा जाता है कि सुबह सुबह अगर किसी को सांप या नाग देव दिख जाए, उनकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। व्यक्ति का कोई भी काम बड़ी ही आसानी से हो जाता है। अगर आपने भी सुबह सुबह सांप को देखा है तो आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। आपकी बिगड़ती हुए कार्य जल्द ही बनने लगेंगे। आपके जीवन में आपको खुशियां ही देखने को मिलने वाली है। अगर मित्रों आप भगवान शिव के भक्त हैं और सुबह सुबह आप सांप को देख लेते हैं तो जल्द ही आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। भगवान शिव की कृपा आपको प्राप्त होगी। आपके बिगड़ते हुए कार्य बनने लगेंगे और आपके जीवन में चल रही परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो मित्रों, यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जय शिव शंभू भोलेनाथ और जय श्री कृष्ण लिखकर जरूर बताएं। धन्यवाद।